Hello, good morning students. कल हमने पढ़ लिया था 1.2 photosynthesis food making process in plant, इसे स्टार्ट किया था, उसे हम अब आगे स्टार्ट करते हैं। Leaves are the food factory of plant. कल हमने यहाँ से पढ़ा था, बट हम वापस इसको थोड़ा सा रिपीट करते हैं। Leaves are the food factory of plants. The synthesis food of food in plants occur in leaves. तो लीव्स क्या होती है? प्लांट की फूड फैक्ट्री होती है। जितने भी फूड बन के तैयार होते हैं, फैक्ट्री जहाँ पे हम मटेरियल्स को बनाते हैं, तो जितनी भी चीज़ें हमारी बन के तैयार होती है फूड की, वो सारा प्लांट के लीव्स में ही प्रिपेयर होता है। The synthesize of food in plants occur in leaves. Synthesize बनाना मतलब भोजन बनाने की जो प्रक्रिया होती है वो कहाँ पे तैयार होती है? लीव्स के अंदर। Therefore all the raw material must reach there water and minerals present in the soil and absorb by the roots and transport to the leaves. तो ओके स्टूडेंट, तो जो रॉ मटेरियल्स होते हैं, जितने भी रॉ मटेरियल्स फूड बनाने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, जैसे कि वाटर, मिनरल्स, ये सब हमें वाटर और मिनरल्स हमें सॉइल से प्राप्त होता है और सॉइल से रूट लीव्स तक ट्रांसफ़र करता है। Carbon dioxide from air in taken in through the tiny pores present on the surface of the leaves. और जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो एयर में प्रेजेंट होता है, तो एयर से कौन उसे लेता है? एयर से हमारे लीव्स के अंदर टाइनी पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छिद्र। ये देखिए यहाँ लिखा है ना, ये टाइनी पोर्स, तो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, वो छोटे छिद्र लीव्स में प्रेजेंट होते हैं, लीव्स के सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं। वहाँ से ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। These pores are surrounded by guard cell. और ये जो पोर्स होते हैं ये एक गार्ड सेल्स के द्वारा चारों तरफ से घिरे हुए होते हैं। गार्ड सेल्स तो चारों तरफ से घिरे हुए होते हैं, एक लेयर बना हुआ होता है। और such pores are called stomata. और ये जो छोटे-छोटे पोर्स होते हैं जिन्हें मैं बोल रही हूँ, छोटे छिद्र पाए जाते हैं लिप्स के अंदर, उन्हें हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? उन्हें हम स्टोमेटा कहते हैं। आगे देखिए, Boojho wants to know how water and minerals absorbed by roots reach the leaves. Water and minerals are transported to the leaves by the vessels which run there like pipes throughout the root, the stems and the branches and the leaves. Water और मिनरल्स जो ट्रांसफर्ड होता है लीव्स तक, वो कहाँ कैसे पहुँचता है लीव्स तक, आखिर पहुँचता कैसे? जैसे रूट ने उसे ट्रांसफ़र कर दिया, ट्रांसपोर्ट कर दिया, रूट्स के द्वारा वहाँ तक भेजा जाता है, लेकिन वो किस माध्यम के द्वारा वहाँ तक पहुँचता है, किस कौन वहाँ तक उसे थ्रो आउट करता है, तो वो करते हैं लीव्स। हमारे रूट से लेके लीव्स तक कुछ ब्रांचेस होती, कुछ वेजल्स होती हैं, कुछ पाइपलाइंस होती है। जैसे कि हमारे घरों तक पानी किसके द्वारा पहुंचता है, पाइपलाइंस के द्वारा पहुंचता है ना। तो वैसे ही लीव्स तक पहुंचने में पानी को वो कहाँ से गुजरता है, रूट से स्टम तक, स्टम से ब्रांचेस तक, फिर ब्रांचेस से लीव्स तक प्रोवाइड कर दिया जाता है। They food they form a continuous path of passage for the nutrients to reach the leaves. You will learn about transport of material in chapter 11. तो जब आप चैप्टर 11 में जाओगे तो इसके बारे में और डिटेल से हम पढ़ेंगे चैप्टर 11 में कि आखिर ये न्यूट्रिएंट्स लीव्स तक पहुंचते किस पाथ के द्वारा है, वो जाइलम और, अ, फॉइलम के द्वारा होता है, वो हम नेक्स्ट 11 चैप्टर में पढ़ेंगे। नेक्स्ट लाइन देखिए, the leaves have the green pigment all chlorophyll. जो लीव्स होती है उनके अंदर एक ग्रीन कलर का पिगमेंट पाया जाता है। वो ग्रीन कलर का पिगमेंट क्या होता है स्टूडेंट? क्लोरोफिल। उसे हम क्या कहते हैं? Chlorophyll. It helps leaves to capture the energy of the sunlight. और ये क्या करता है क्लोरोफिल? क्लोरोफिल कैप्चर करता है एनर्जी को, कहाँ से? सनलाइट से। This energy is use to synthesize food from carbon dioxide and water. तो ये जो एनर्जी, ये जो सनलाइट से हमने एनर्जी कैप्चर की है, वो एनर्जी क्या करती है? खाना बनाने में, फूड का भोजन, प्लांट का भोजन बनाने में मदद करती है, प्रिपेयर करने में। सिंथेसाइज it means क्या होता है? प्रिपेयर करना, फूड को प्रिपेयर करना from carbon dioxide and water. और किसकी उपस्थिति में, किसके द्वारा? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। तो जब तक सनलाइट प्रोवाइड नहीं होगा तब तक लीव्स का लीव्स के अंदर फूड बनना तैयार नहीं होगा। तो ये जो सनलाइट होता है ये बहुत मेन होता है, इसीलिए कहा जाता है कि लीव्स हमेशा क्या करती हैं, दोपहर के समय, आफ्टरनून के समय ही अपना भोजन बनाती हैं, क्योंकि उनको सनलाइट की ज़रूरत होती है। Since the synthesize of food occur in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. तो ये प्रोसेस जिस किसके, कौन सा प्रोसेस? फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस। क्या जब सनलाइट उपस्थित हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, वाटर हो, मिनरल्स हो, ये चारों चीज़ जब हमारी मिलती हैं तो सूरज की रोशनी की उपस्थिति में एक क्रिया होती है, एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। फोटोसिंथेसिस टू वर्ड से मिलकर बना हुआ है। फर्स्ट है फोटो और सेकेंड है सिंथेसाइज। तो फोटो it means light और synthesize it means to combine, मतलब लाइट को कंबाइन करना, प्रकाश को संश्लेषित करना। मतलब लाइट मीन्स प्रकाश और कंबाइन मतलब संश्लेषित करना, किसी भी चीज़ को, प्रकाश को उसके अंदर मिला देना। तो फोटो प्लस टू कंबाइन, तो लाइट को कंबाइन कर देना। तो यह प्रक्रिया हमारी करती है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस it means प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। So we find the chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. इसलिए ये प्रूफ होता है कि क्लोरोफिल की उपस्थिति में sunlight, carbon dioxide and water necessary to carry out the process of photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ये सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। स्टूडेंट्स, क्या चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है? देखिए, first chlorophyll, second sunlight, third carbon dioxide and fourth water. ये सारी चीज़ें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने के लिए, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करने के लिए बहुत ज़रूरी, बहुत नेसेसरी होती है। It is the unique process on the earth. ये अर्थ का बहुत ही यूनिक प्रोसेस होता है जो केवल कौन कर सकता है? केवल प्लांट ही कर सकते हैं। अगर हमें बोला जाए तो हम नहीं कर सकते हैं। The solar energy is capture by the leaves and store the plant in the form of food. तो जो सोलर एनर्जी होती है, सूर्य का जो प्रकाश होता है उसे कैप्चर करते हैं। कौन कैप्चर करती है? लीव्स कैप्चर करती है। लीव्स कैसे कैप्चर करती है? लीव्स के अंदर क्या पाया जाता है? एक ग्रीन कलर का पिगमेंट पाया जाता है। देखिए यहाँ हमने पढ़ा था ना फर्स्ट लाइन में, ये देखिए ये वाली line, the leaves have the green pigment called chlorophyll. तो लीव्स के अंदर जो ये ग्रीन कलर का पिगमेंट पाया जाता है ना, क्लोरोफिल, यही कैप्चर करता है सन की लाइट को। फिर सन की लाइट को कैप्चर करने के बाद वो फूड बनाने का कार्य करता है। Thus sun is the ultimate source of energy for all living, all living organism. इसलिए यह पता चलता है हमें, हमें ये चीज़ क्या पता है कि जो सन है एक अल्टीमेट सोर्स है जो कभी ख़त्म नहीं हुआ है अभी तक। हो सकता है आगे के पाँच साल, पचास, पाँच हज़ार सालों में ख़त्म भी हो सकता है, लेकिन अभी कुछ पता नहीं है क्योंकि वो क्या है, हाइड्रोजन से बना हुआ। हाइड्रोजन जिस दिन फिनिश उस दिन सन भी फिनिश, लेकिन अभी तो कुछ भी ऐसा प्रूफ नहीं है। The sun is the ultimate source of energy for all living organism. तो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए ये एनर्जी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। Can you imagine the earth in the absence of photosynthesis? क्या आप लोग इमेजिन कर सकते हैं, आप लोग सोच सकते हो, आप लोग कल्पना कर सकते हो कि बिना प्रकाश संश्लेषण के हमारा अर्थ रह, अर्थ रह सकता है? नहीं students, in the absence of photosynthesis there would be not be any plants. अगर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होता है, फोटोसिंथेसिस अब्सेंस हो जाता है या किसी भी कारण से हम इस ये बंद हो जाता है, तो हमारे पास प्लांट्स नहीं रहेंगे। और अगर प्लांट्स नहीं रहेंगे तो the survival of all most of living organism, क्योंकि प्लांट्स के द्वारा ही जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, प्लांट्स के द्वारा ही डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली प्लांट्स पर ही तो अपने फूड के लिए डिपेंड होते हैं। जैसे हमने आगे पढ़ा था कि फूड के लिए, या फिर आपने सिक्स स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है कि प्लांट्स के द्वारा ही हम क्या लेते हैं, अपना फूड लेते हैं। और ह्यूमन बीइंग्स और एनिमल्स डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट किस पे डिपेंड है, प्लांट के ऊपर डिपेंड है। तो अगर प्लांट ही नहीं होंगे तो हम कैसे जीवित रहेंगे? तो अब्सेंस, इसलिए absence of photosynthesis there would not be any plant, कि बिना फोटोसिंथेसिस के कोई भी प्लांट नहीं होंगे। अगर कोई भी प्लांट नहीं होंगे तो कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं होंगे, और कोई भी ऑर्गेनिज्म ही नहीं रहेंगे तो हमारे अर्थ कहाँ से पॉसिबल होगा। Beside earth with beside oxygen which is the essential for the survival all living organism is produce during photosynthesis. इसलिए जित, क्योंकि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को जीने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है? ब्रीथिंग की। ब्रीथ कहाँ और ऑक्सीजन से करते हैं, और ऑक्सीजन हमें कौन देता है? ऑक्सीजन हमें प्लांट ही देते हैं, क्योंकि प्लांट फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करते हैं जिसके द्वारा वो कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। तो अगर प्लांट फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस ही नहीं करेंगे तो ऑक्सीजन नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं होगा तो हम ह्यूमन बीइंग, सम एनिमल्स, कोई भी जीवित नहीं रह सकता। In the absence of photosynthesis life would be impossible on the earth. तो इसलिए अगर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होता है तो हमारी लाइफ इम्पॉसिबल हो जाएगी, हम अर्थ पर जीवित नहीं रह सकते। During photosynthesis chlorophyll containing cell और leaves in the presence of sunlight. तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान जो फोटोसिंथेसिस, जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, तो वो chlorophyll containing cell of the leaves in the presence of sunlight. तो किसकी उपस्थिति में होता है? सनलाइट की उपस्थिति में। Use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrates. और किसका यूज किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का यूज़ किया जाता है। फिर बाद में वो सिंथेसाइज होता है, फोटोसिंथेसिस कंबाइन होता है तो कार्बोहाइड्रेट्स बनाता है। क्या बनाता है student? Carbohydrates. The process can be represent as an equation. इसे हम एक प्रोसेस के द्वारा, एक इक्वेशन के द्वारा समझते हैं। ये देखिए student, carbon dioxide, carbon dioxide को हम सी ओ टू भी लिखते हैं, वाटर एच टू ओ, जो यहाँ पे ये एरो बना हुआ है जिसके ऊपर सनलाइट और नीचे क्लोरोफिल, जो कौन, क्या सनलाइट और क्लोरोफिल दोनों क्या होने चाहिए? प्रेजेंस होने चाहिए। अगर ये प्रेजेंस नहीं होगा तो हमारा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होगा। इनकी प्रेजेंस में प्लांट क्या करते हैं? अपना भोजन बनाते हैं। और क्या बनाते हैं भोजन में? ये कार्बोहाइड्रेट। ये कार्बोहाइड्रेट होता है क्या है? ये एक तरह का स्टार्च होता है, ये प्लांट का फूड होता है। एंड रिलीज करते हैं ऑक्सीजन। किसको रिलीज करते हैं स्टूडेंट्स? ऑक्सीजन को, ओ टू, जिसे हम क्या बोलते हैं? ओ टू, जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी होता है। यहाँ पे देखिए ये पिक्चर बनी हुई है, ये हमारी लीफ की। और ये देखिए ये जो राउंड सा बना हुआ है यहाँ, ये पूरा ये जो पार्ट है यहाँ पे ये स्मॉल पोर्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं स्टूडेंट्स? स्मॉल पोर्स। ये स्मॉल पोर्स ही हमारे क्या कहलाते हैं? स्टोमेटा कहलाते हैं। और ये चारों तरफ एक लेयर से ढकी हुई होती है। ये देखिए यहाँ पे ये जो ऐसा लेयर बना हुआ होता है, यहाँ पे पोर्स है, स्टोमेटा, और एक ये लेयर है। इस लेयर से ये लीव्स क्या है? सराउंडेड है। और इस लेयर को हम क्या बोलते हैं? गार्ड सेल। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? Guard cell. ओपनिंग देखिए गार्ड सेल, और ये प्लांट के क्लोरोफिल देखिए, ये क्लोरोफिल बताया हुआ है, ये गार्ड सेल और ये रहा स्टोमेटा। ये सेक्शन थ्रू ए लीव है, ये लीव का एक कटिंग है। ड्यूरिंग नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक फिगर है हमारे पास, ये सन है, सन की लाइट को कैप्चर किया जा रहा है लिप्स के द्वारा। लिप्स से कैसे कैप्चर हो रहा है? क्योंकि लिप्स में क्या क्या पाया जाता है स्टूडेंट, क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल। क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल। इस क्लोरोफिल के द्वारा सन की लाइट को, सन की लाइट, लाइट एनर्जी को कैप्चर हो रहा है और हमारे इन्वायरमेंट में से कार्बन डाइऑक्साइड ली जा रही है। ऑक्सीजन यहाँ पे देखिए रिलीज करता हुआ दिखाया जा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेता हुआ दिखाई दिया जा रहा है। यहाँ हमारे रूट्स हैं, इन रूट्स से वाटर और मिनरल्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, वाटर और मिनरल्स अंदर इनसे भेजे जाते हैं। ओके स्टूडेंट, इस तरह हमारा क्या होता है, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है। During the process oxygen is release, ये यहाँ during the process oxygen is release, इस प्रक्रिया के दौरान हमारा ऑक्सीजन क्या होता है, रिलीज होता है। The carbohydrates ultimately get convert into starch, और कार्बोहाइड्रेट किस में कन्वर्ट हो जाता है, स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है। The presence of starch in leaves indicate the occurrence of photosynthesis. The starch is also a carbohydrate, और स्टार्च एक तरह का क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट ही होता है। Okay students.